हरे कृष्णा। कार्तिक मास व्रत कथा महात्म्यम। कार्तिक मास शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है कार्तिक मास का। इस महीने में जो व्यक्ति भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की उपासना करता है, उसकी सभी इच्छाएँ पूर्ण होती हैं। साथ ही कार्तिक मास में कार्तिक महात्म्यम का व्रत और कथा अवश्य करनी चाहिए। श्री सूत जी बोले, जब देवश्री नारद श्री कृष्ण चंद्र जी से मंत्रणा करके चले गए, तब हर्ष से गदगद होकर सत्यभामा ने अपने पति कृष्णचंद्र जी से कहा, हे स्वामी, मैं धन्य हूँ, मेरा जीवन सफल हुआ, मेरा जीवन धन्य है, मैं अपने को कृत्य कृत्य समझती हूँ, मेरे जन्मदाता वे माता पिता भी धन्य हैं, क्योंकि उन्होंने ही निसंदेह त्रिलोक के सुंदरी मुझ सत्यम भामा को जन्म दिया। इस सुंदरता का ही प्रभाव है कि आपकी सोलह हज़ार स्त्रियों के रहते हुए भी मैं आपको विशेष प्रिय हूँ। केवल इसी के लिए मैंने कल्प वृक्ष के साथ आदि पुरुष आपको विधि पूर्वक संकल्प कर नारद के लिए उस समय समर्पित कर दिया था जब संसार के लोग कल्प वृक्ष का नाम तक नहीं जानते थे। वही कल्प वृक्ष उस समय से मेरे आनंद आँगन में लगा हुआ है। हे मधुसूदन, तीनों लोकों के स्वामी भगवान लक्ष्मीपति की मैं अतिशय प्रियतमा हूँ, इसलिए मैं आपसे कुछ पूछने की इच्छा करती हूँ। यदि आप चाहते हैं तो मेरे प्रश्न का उत्तर विस्तार पूर्वक मुझसे कहिए, जिससे सुनकर मैं अपना कल्याण करूँ। मुझे वह उपाय बताइए जिससे कल्प प्रयत्न भी मेरा एवं आपका वियोग कदापि ना हो। श्री सूत जी ने कहा कि इस प्रकार अपनी प्रियतमा सत्यभामा की बातें सुनकर श्री कृष्णचंद्र जी मन मन मुस्कुराने लगे। सत्यभामा का हाथ अपने हाथ में लेकर हास परिहास के साथ कल्पवृक्ष के नीचे पहुँचे और उस स्थान के से सब सेवकों को हटा दिया। सत्यभामा की ओर देखकर हंसने हंसे, साथ ही पूछा कि वह क्या वह उपाय सुनेंगी? सत्यभामा भगवान के इस अनुराग को देखकर संतुष्ट और प्रफुल्लित हो गईं और श्री कृष्णचंद्र जी की भी सत्यभामा को देखकर गदगद हो गई। श्री भगवान ने कहा कि हे देवी, वास्तव में इस सोलह हज़ार स्त्रियों के रहते हुए भी तुम मुझे प्राण के तुल्य प्यारी हो। तुम्हारे लिए तुम्हारी कल्प वृक्ष वाली जिद रखने के लिए देवताओं के साथ इंद्र से भी लड़ गया। हे प्यारी, जो तुम पूछना चाहती हो वह बड़ी ही अद्भुत बात है। तुम्हें मैं जो किसी को ना देने वाली बहुमूल्य वस्तु को भी दे देता हूँ, ना करने वाला काम भी करता हूँ।
छिपाने वाली बात भी तुमसे कह देता हूँ। तो फिर मुझसे पूछने की आवश्यकता ही क्या थी? तुम्हारे मन में जो प्रश्न हो पूछो, मैं कहूँगा। सत्यभामा ने कहा, हे नाथ, मैंने पूर्व जन्म में कौन सा दान व्रत अथवा तपस्या की थी जिसके प्रभाव से मैं संसार में पैदा होकर भी संसार की बाधाओं से मुक्त हूँ और आपकी अर्धांगिनी बनी। सर्वदा गरुड़ पर सवारी करती हूँ आपके साथ इंद्रादि देवताओं के यहाँ आपके जाने पर आपके साथ भी जाती हूँ। यही मैं पूछती हूँ कि मैंने उस जन्म में कौन सा शुभ कार्य किया था? पूर्व जन्म में कौन थी? मेरा स्वभाव कैसा था और मैं किसकी पुत्री थी? श्री कृष्ण जी ने कहा, हे प्रियतमे, तुम सावधान होकर सुनो। मैं तुम्हारे पूर्व जन्म की कथा कहता हूँ। इस जन्म में तुमने जिस पवित्र व्रत को किया था, सो बताता हूँ। जबकि सतयुग का अंत हो रहा था, उस समय मायापुरी में एक अग्नि गोत्र वाला शर्मा नामक, देव शर्मा नामक ब्राह्मण निवास करता था। वह समस्त वेदों और वेद गद्यों से परांगत अतिथि पूर्वक अग्निहोत्री तथा सूर्य नारायण का व्रत करता था। सर्वदा सूर्य देव की उपासना करने के कारण वह दूसरों की भांति देवी श्यान था। आपको वृद्ध, उसको वृद्ध अवस्था में गुणवती नाम की एक कन्या उत्पन्न हुई। देव शर्मा को उस पुत्री के अतिरिक्त कोई संतान न थी। उसने अपनी पुत्री का विवाह अपने एक शिष्य चंद्र के साथ कर दिया। पुत्र विहीन देव शर्मा अपने शिष्य चंद्र को अपने पुत्र के समान मानते थे और जितेंद्रिय चंद्र भी देव शर्मा को अपने पिता के सदृश समझता था। एक दिन चंद्र और देव शर्मा दोनों कुश और समिधा लाने के लिए वन गए और इधर उधर घूमते घूमते हिमालय के समीप एक उपवन में पहुँच गए। तब उन्होंने एक विकराल राक्षस को अपने ओर आते देखा। उसे देखकर ये दोनों भय से व्याकुल हो गए। शरीर के अंग शिथिल हो गए। वे भागने में असमर्थ थे। यम स्वरूप उन राक्षसों ने, उस राक्षस ने उन दोनों को मार डाला। हमारे गणों ने उस नक्षत्र के प्रभाव और उन दोनों के धार्मिक स्वभाव के कारण उन दोनों को वैकुंठ में पहुँचा दिया। जीवन भर उन दोनों ने जो सूर्यदेव का आराधन किया था, उसी से मैं उन पर बहुत प्रसन्न था। ही प्रिय शैव सूर्य उपासक, गणेश के पूजक, वैष्णव और शक्ति के पूजक, जैसे वर्षा का पानी समुद्र में गिरता है, उसी की भांति ये सब अंत में मेरे ही समीप आते हैं। अकेला मैं ही नाम और क्रिया के भेद से पाँच रूपों में विभक्त हूँ। जैसे किसी का नाम देवदत्त है, वही देवदत्त किसी का बाप है, किसी का पुत्र और किसी का भाई और किसी का भतीजा, लेकिन वास्तव में वह देवदत्त एक है। अस्तु, सूर्य के समान तेजस्वी वे दोनों मेरे वैकुंठ में आकर रहने लगे। विमान पर यात्रा करते थे, उनका मेरे समान रूप था। वे मेरे ही समीप रहते थे और इससे उनके शरीर में दिव्य चंदन लगा रहता था। श्री कृष्ण चंद्र जी ने कहा, हे देवी, गुणवती अपने पिता और स्वामी को राक्षस द्वारा मारे जाने का संवाद सुनकर पिता और पति के कलेश से दुखित होकर करुणा विलाप करने लगी। हाय नाथ, हाय पिता, हमको त्याग कर तुम कहाँ चले गए? मैं अकेली कन्या हूँ, आप लोगों के बिना असहनीय। मैं अब क्या करूँ? अब मेरे भोजन और वस्त्र आदि की व्यवस्था कौन करेगा? मैं स्नेह घर में स्नेह पूर्वक पालन पोषण कौन करेगा? मैं कुछ भी नहीं कर सकती। मुझ विधवा की रक्षा कौन करेगा? मैं मूर्ख कहाँ जाऊँ? कौन मेरे दुख को दूर करेगा? कहाँ रहूँ, क्या करूँ? हाय देव, मुझ पर ऐसा कोप हुआ है, अब कैसे जीऊं? मैं बड़ी ही पापिन हूँ। श्री कृष्ण चंद्र जी ने कहा कि इस तरह रोती हुई वह वह मृग की तरह व्याकुल होकर अपने को भाग्यहीन, असुखी, आशाहीन, जीवनहीन कहती हुई बोली कि अब मैं किसकी शरण में जाऊं जो मेरे दुख को हरे। तत्पश्चात वायु से आहत केले के वृक्ष की तरह वह पृथ्वी पर गिर पड़ी। अधिक देर बाद होश में आई, फिर भी अत्यंत करुणा विलाप बहुत विकल होकर शोक महासागर में डूब गई। अपने घर की सारी वस्तुएं बेचकर सावधानी के साथ उसने अपने पति और पिता की यथाशक्ति श्रद्धा क्रिया करी। उसके पश्चात उसे उसी पुरी में निवास करती हुई वह विष्णु भगवान की भक्ति में तत्पर होकर शुद्ध तथा शांत स्वभाव से अपनी इंद्रियों को अपने वश में करके वहीं रहने लगी। उसने जन्म से लेकर मरण तक एकादशी का व्रत तथा कार्तिक मास का विधि विधान विधिवत सेवन किया। हे प्रिय, ये दोनों एकादशी और कार्तिक व्रत हमें बड़े ही प्रिय हैं। भुक्ति मुक्ति पुत्र तथा संपत्ति देने वाले परम पवित्र हैं। जो मनुष्य तुला की संक्रांति रहते हुए मास कार्तिक मास में प्रातः काल में स्नान करके वे चाहे पापी ही क्यों ना हो, वे मुक्त हो जाते हैं। जो मनुष्य कार्तिक मास में स्नान, जागरण, दीपदान तथा तुलसी के वृक्षों की रक्षा करते हैं, वे साक्षात विष्णु भगवान के तुल्य हैं। जो भक्त कार्तिक मास में विष्णु भगवान के मंदिर में स्वच्छता तथा विष्णु भगवान का स्वच्छ चिंतन करते हैं, वे प्राणी तो जीवन मुक्त हो जाते हैं। इस प्रकार जो जन कार्तिक मास में तीन दिन तक श्री विष्णु के मंदिर की स्वच्छता तथा उनका पूजन करते हैं, देवगण भी उनकी वंदना करते हैं। जिन्होंने जन्म भर इस नियम का पालन किया है, उनका तो कहना ही क्या है। इसी प्रकार वह गुणवती विधवा दक्षित होकर प्रतिवर्ष कार्तिक का व्रत और विष्णु भगवान की पूजा भक्ति पूर्वक करती रही है। प्रिय, एक बार रोग के कारण दुबली हो गई थी। वह रोग के कारण बहुत दुबली हो गई थी तथा ज्वर से पीड़ित होने पर धीरे धीरे किसी प्रकार गंगा स्नान करने गई। वह जल में स्नान करने के निमित्त उतरी और जाड़े से कांपने लगी और विकल हो गई। तब उसने आकाश की ओर देखा और से आते हुए एक विमान को देखा जो शंख, चक्र, गदा और पद्य आदि विविध शास्त्रों से सुशोभित भगवान का रूप धारण करने वाला था। रथ पर उसके वाहन गरुड़ की ध्वजा अंकित थी। वह मेरे विष्णु के गण विमान पर चढ़कर चंवर ढुलाते हुए अप्सराओं से सुशोभित उस गणवती को वैकुंठ लोक में ले गए। वह गुणवती प्रज्वलित अग्नि की शिखा की तरह विमान में बैठी थी। एकमात्र कार्तिक मास के व्रत से के प्रभाव से मेरे समीप आई। उसके अंतर उसके अंतर शोभित भगवान विष्णु का रूप धारण करके करने वाला था, जो शंख, चक्र, गदा और पद्य आदि विविध शास्त्रों से सुशोभित भगवान विष्णु का रूप धारण करने वाला था। रथ पर उसके वाहन गरुड़ की ध्वजा अंकित थी। तब मेरे विष्णु के गण विमान पर चढ़कर चंवर ढुलाते हुए अप्सरा गणों से सुशोभित उस गणवती को गुणवती को बैकुंठ लोक में ले गए। हम्म, वह गुणवती प्रज्वलित अग्नि की शिखा की तरह विमान में बैठी हुई एकत्रित कार्तिक मास के व्रत के प्रभाव के से मेरे समीप आई। उसके मंत्र पर वह ब्रह्मादि देवताओं के प्रार्थना करने पर मैं उस मानव लोक में आया। तब मेरे गण भी मेरे साथ आए। हे भागिनी, ये समस्त यादव मेरे ही गण हैं। देव शर्मा नामक विप्र तो पूर्व जन्म में तुम्हारे पिता बने थे। वो इस जन्म में सनाचित होकर यहाँ हैं। जो पूर्व जन्म में तुम्हारे पति चंद्र शर्मा थे, वे वही अक्रूर हुए और हे भागिनी, तुम ही वह गुणवती हो। कार्तिक व्रत के पुण्य से ही तू मुझे अति प्रिय है। हे शुभे पूर्व जन्म में मेरे मंदिर के द्वार पर तुमने तुलसी का बगीचा लगाया। उसी पुण्य के प्रभाव से तुम्हारे घर में यह कल्प वृक्ष शोभित हो रहा है। पूर्व जन्म में जो तुमने kartikmaas में दीपदान किया था, इसी के कारण तुम्हारे शरीर में शोभा और तुम्हारे घर में साक्षात अचल लक्ष्मी निवास करती है। उस जन्म में जो तुमने वास्तविक पति स्वरूप भगवान के लिए अर्पण किया था, उसी के फल से इस जन्म में तुम मेरी प्रिय भार्या हुई। पूर्व जन्म में आजीवन तुमने नियम सहित kartikmaas का व्रत किया था, उसी से अभी कभी भी तुम्हारा और तुम हमारा वियोग नहीं हो सकेगा। इसी प्रकार से जो प्राणी कार्तिक व्रत करेंगे वे सब भी मेरे ही समीप रहेंगे, तुम्हारे ही समान प्रिय होंगे। यज्ञ, दान, व्रत तथा तपस्या करने वाले मनुष्यों को जो फल प्राप्त होता है वे कार्तिक व्रत के पुण्य फल का सोलहवां भाग भी नहीं होता। श्री सूत जी बोले, इस प्रकार सत्यभामा श्री कृष्ण से अपने पूर्व जन्म संबंधी पुण्य के प्रभाव का वृतांत सुनाकर प्रसन्न हुई तथा सारे संसार के आदि कारण भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी को प्रणाम करके बोली, जय श्री कृष्णा। हे प्रभु, जिस तरह kartikmaas में मैंने पूजन किया और मुझे पति स्वरूप में आप मिले, उसी तरह जो भी इस संसार में kartikmaas का पालन नियम पूर्वक श्रद्धा और भक्ति से करे, उस सभी को आप अपने श्री चरणों में स्थान देना। धन्यवाद। अगली कथा लेकर, तीसरा अध्याय लेकर जल्दी आएँगे।